Hello everyone, कैसे हैं आप सर्थ? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हो धन तेरस वाले दिन की कुछ ऐसे उपाई किये जाएं जिससे आप अचानक धनलाब चाहते हैं तो वो होगा आपको कोई रुका हुआ काम है तो वो हो जाएगा करजे हैं तो वो खतम हो जाएंगे तो वो आजाएंगे यानि के आपकी धन से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम से वो सारी की सारी खतम हो जाएंगे तो आज मैं कुछ जैसे उपाय और टोड के आपके साथ शेयर करने वाली हो जो धन तेरस वाली दिन आप जरूर कीजेगा क्योंकि ये करते ही साथ के आपकी जिन्दगी में हो जाएगा माजिक आपकी धन से रिलेटेड यानि की मनी के से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाएगी चुम अनतर तो वीडियो में तक जरू बने रहेगा तो से पहले ये जान लीजे मैं कौन मैं शौन ली कुपता वास्तू कंसर्टेंट नमस्ते आप सबको मैं कमेंट सेक्शन में अपना नमबर शेयर नहीं करती है आपको मुझसे बात करनी है वास्तू मेरे को जर्दीरेट ऑफ जीमल डाट कॉम पर फ्री रेमिडी अवैलेबल है साथ मैं टेलिग्रम कर लिंक में आपके शेयर साथ शेयर करूगी जहां पर मैं डेली आपके साथ अपके साथ रेमिडी शेयर करने वाली हूँ जल्दी से जल्दी उसे भी जॉइन कर लीजेगा चली दोस्तों आज मैं आप असाथ शेयर करने वाली हूँ धन तेरस के दिन कैसे कैसे उपाई किये जाए जिससे आपके पास खूब सारा पैसा आए तो चलते हैं पहले कर सकते हैं तरीस अक्टूबर को चलिए सबसे पहला उपाय है आपको क्या करना है लेने है तेरा दिये और साथ में तेरा कोडिया अब ये आपको मीन दर्वासे के पास आपको जलाने है उसके बाद जब दीपक जला देंगे अगले दिन आपको क्या करना है इनको उठा ले बट अजानक धन लाब चाते हैं तो इससे आपका जरू की जरू लाब हो गाए यानि कि आपका कही न कहीं स्टग्ड मनी है तो वो आपका विकल के भार आ जाएगा पैसे आपके पास आजाएगे चलते हैं दूसरे उपाई की तरफ धन तेरस वाले दिन आपको 13 दीपक यानि प्रोस्पारिटी आएगी और साथ ही साथ कुबेर भगवान महराज आपके खुश होंगे चलते हैं तीस रोपाई की तरह यदि आपको पैसे से रलेटिड बहुत इशूस फेस कर रहे हैं पैसे की बार बार कमी होती है पैसा आता है जाता है पैसा आता है जाता है अगर ऐस अगर पैसे से रलेटिड बहुत प्रॉब्लम्स और है तो आपको क्या करना है अगर देर साली दिन दीपक ज़लाएंगे तो दो लोंग के जोड़े जलाने है यानि कि दो लोंग का एक जोड़ हुआ वह आपको हर दीपक में रखके जलाना है जैसे कि मैंने तेरा दीपक ब वो खतम हो जाएगा और आपको पैसे की प्रॉब्लम नियागी ध्यान देना है जो लोग है वो टूटे वे ना हो वो साबुत लोग होनी चाहिए चलते हैं नेक्स उपाई की तरफ कहते हैं इस दिन अगर हम किनर को दान देते हैं तो बहुत अच्छा होता है और उससे उपर अच्छा क्या होता है उनसे एक रुपे ले लेना और उसको अठाकर अपनी तिजोरी पर्स में रख लेना पैसे से रिलेटिट कभी कोई प्रॉब्लम नियाएंगी कोशिश कीजिए कर्ण से सच्छा कोई तो अग हाँ सैसे सर एंग रupaj की अब शित अपनी पर्स में तेजोरी में डख लिए मा लक्ष्मी जी को लागं प्रेज के साथ साथ वह शां बहुत प्रिया होता है तो इस दिन सफेध रंको जाद से थाड़ को बाता शेक ही अब ये सब लोगों म मिठाई सफेवल अऑँ कपड़ा अगर आप लोगों में दान देते हैं तो पैसे से रिलेटीड रेलेटीड गढंव हो जड़ेंगे तो यो पाई जरूर कीजेगा करजे से रिलेटीड प्रॉबलमस भी आपकी खाद में ज़रो जाएगे इससे आपके घर में धन में भडोतरी होगी, ग्रोथ होगी, करियर में ग्रोथ होगा, बिजनस में ग्रोथ होगा, कैश में ग्रोथ होगा, अगर आपके पास जो धन है, जो जुड़ा हुआ धन है, वहाँ पर भी भडोतरी होना स्टार्ट हो जाएगी, कई बार लोग बोलते आपका नाम भी बहुत अच्य से फैलेगा जैसा आप चाहते हैं जी आप चाहते हैं लास्ट रुपाइए है आप किसी ऐसे पेड की टहनी तोड कर आईए जिस पेड पर चमकादड बैढ़ते हो यानि कि बैट बैटने हो वह आप टोड के जाया वागे सम्मान की प्राप्ति ह फैसाे यह छोपाय को पैसा पर विलेके हैं पैसा है और फैम नहीं मिल रहे तो ये अगे जारर किज़ेगा साथ में सोच्य करहतेस सच्टंक प्रोडलों सभी काम झालिका है टो जरुर कें जो इसे यह जारर काम यह जो ऑफी काम है